गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, जय माता दी। कैसे हैं आप सभी? आशा करते हैं कि बहुत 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 ही अच्छे होंगे। आपके अपने YouTube channel Neelam Mishra blog में स्वागत है फ्रेंड्स। तो मॉर्निंग का टाइम है और मॉर्निंग के इस समय पे बज रहे हैं आठ। देख सकते हैं वैसे ही कल से बैठे थे, ना तो कोई काम ही किए हैं, ना तो फिर हमारा कोई ब्लॉग ही शूट हो पाया है। तो बस अभी ही उठकर आ भी रहे हैं और क्योंकि कुछ अच्छा भी नहीं लग रहा था तो हमने कहा कुछ काम करते रहेंगे तो फिर थोड़ा सा माइंड भी, जैसे अगर कोई काम करो तो फिर माइंड उस काम में हो जाता है तो फिर थोड़ा आ, सही रहता है, और नहीं तो फिर अजीब सा एकदम जैसे कुछ अच्छा ही नहीं लग रहा था। और फिर इसके बाद से फिर मैंने कहा कि थोड़ा बहुत ये जो रास्ते में कंकड़ फैले हैं इसको साफ़ कर लेते हैं, मॉर्निंग का टाइम है पीछे का तो, और जितना हो सकेगा उतना इधर का कर दे रहे हैं सफाई। और इसके बाद से कुछ मिट्टी का काम है उसको भी कर लेंगे, क्योंकि पूरे घर के अंदर मिट्टी फैला हुआ है फ्रेंड्स। और क्या बताएं, जो भी है, मैंने कल तो कोई भी मिट्टी का जो दीवार पे मिट्टी का पुताई कर रहे हैं, बिल्कुल भी मिट्टी का जो प्लास्टर वगैरह उसको लगा रहे हैं, कुछ भी नहीं किया था, क्योंकि जैसे अपने अंदर बिल्कुल ताकत ही नहीं है ऐसा हो रहा था। और एक जगह बैठकर बस आंसू ही गिर रहे थे। फूफा जी का जो खबर आ गया था और अभी भी एकदम कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा है, लेकिन क्या करें, कुछ काम में अगर लगे रहेंगे तो फिर मन भी थोड़ा जैसे अपना बदला सा रहेगा, काम में दिमाग हो जाता है कि अभी इतना इधर कर लें उतना उधर करना है। तो बस ऐसे ही मैं भी अपना ऐसे काम में भिड़ गई हूँ मॉर्निंग के टाइम। और यहाँ से उठूँगी तब वो मिट्टी का काम कर लूँगी। और यहाँ काफ़ी ज़्यादा गंदगी भी था तो देख सकते हैं हमने काफ़ी पहले इधर का ही सफाई कर लेते हैं। और प्लीज़ फ्रेंड्स, अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और घंटी को दबाकर बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा, ताकि हमारी हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको ही मिले। और वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगेगी तो एक लाइक देकर फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर भी कीजिएगा फ्रेंड्स। और पीछे का जगह देख सकते हैं, झाड़ू लगाने लायक बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि जगह जगह जो गिट्टी हैं, बालू हैं, ईंट वगैरह सब फैले हुए हैं। और अभी जो लेबर हमारे यहाँ काम करते थे तो वो भैया जी अभी आ नहीं रहे हैं, क्योंकि शायद उनका कुछ तबीयत ठीक नहीं है, इसीलिए नहीं आ रहे हैं। तो फिर जैसे ही आएंगे वो वो जो सामने जो चौकी लगाए हुए हैं उसके सामने वहाँ का सफाई भी करना है, ईंट वगैरह भी हटवाना है और बालू गिट्टी भी।
और उधर से झाड़ू देने के बाद फ्रेंड्स आ गए हैं यहाँ, तो क्योंकि मिट्टी भिगा देते हैं और यहाँ जो भी भीगा हुआ मिट्टी है वो तो यूज़ में आ ही जाएगा, लेकिन उतने मिट्टी में हो नहीं पाएगा। इसीलिए मैंने कहा कि सृष्टि से बोल दिया था कि उसमें से थोड़ा सा मिट्टी निकाल दो बेटा, और मुझ में तो बिल्कुल भी ताकत नहीं है कि मिट्टी खनेंगे, निकालेंगे, बाहर करेंगे, नहीं तो फिर बच्चों को मैं नहीं बोलती हूँ कि ये काम कर दो, वो काम कर दो। जो भी ये सब काम मिट्टी गोबर का है मैं खुद ही करती हूँ। तो देखिए मिट्टी निकालने के बाद बिटिया रानी पानी ला रही हैं, तो फिर हमने कहा इसको अच्छे से फुलाकर और यहीं पर छोड़ देते हैं। जब मुझे थोड़ा सा जैसे ठीक ठाक लगेगा तो फिर लग जाऊंगी अपने इस काम में। जो काम छूटा, जैसे अधूरा सा कोई काम रह जाता है तो अच्छा भी नहीं लगता है, तो फिर ये काम भी मेरा ऐसे ही अधूरा सा पड़ा हुआ है, क्योंकि हमारा जो ये काम है कल ही कंप्लीट हो गया होता, लेकिन कल आ, बहुत ज़्यादा जैसे दिमाग टेंशन में हो गया था सुनकर। और फिर क्या बताएं, काम तो अपना करना ही पड़ेगा। और यहाँ देख सकते हैं मिट्टी हम अच्छे से इसको सान कर और एक बार पानी डालने के बाद इसको सान दे रहे हैं, क्योंकि बहुत अच्छी मिट्टी है, एकदम सफ़ेद सफ़ेद सा सूख जाता है तो लगता है। और इसको हाथ से मिक्स करने के बाद ये काफ़ी चिकनी भी है और इसमें और पानी डाल देंगे तो बीच में फूलते रहेगा मिट्टी। और जब भी ज़रूरत होगा तो चाहे गीली मिट्टी बीच से निकाल लेंगे या सूखी मिट्टी साइड से। तो देख सकते हैं यहाँ ऐसा मुझे चाहिए है मिट्टी थोड़ा गीला एकदम, जैसे मिट्टी का घोल काफ़ी गाढ़ा सा, और थोड़ा सा मिट्टी सूखा भी चाहिए तो सूखा भी मिट्टी ले लेते हैं, क्योंकि आज अपने कच्चे रसोई घर में थोड़ा सा उसको ठीक ठाक करना है फ्रेंड्स। तो आप लोग वीडियो पे बने रहिएगा, क्योंकि मिट्टी की लिपाई पुताई के लिए हम काफ़ी जैसे वो रहते हैं, जो भी क्लिप मिट्टी का होता है बिल्कुल भी स्किप नहीं करते हैं, क्योंकि आप लोगों को पसंद है जो हमारे यहाँ की ये मिट्टी है चिकनी सी। तो आप देख सकते हैं काफ़ी धूप भी हो गया था, तो काम करना है तो काम करते रहते हैं तो फिर ठंडी बिल्कुल भी फील नहीं होता है। तो इसीलिए हमने कहा थोड़ा सा रेस्ट कर लेते हैं, क्योंकि तुरंत से पीछे से झाड़ू लगाने के बाद यहाँ पर मिट्टी को सान कर हमने फुला दिया है। थोड़ा सा बैठ लेते हैं दस मिनट के लिए, इसके बाद से फिर उठते हैं, चलते हैं किचन में अपने लग जाएंगे कच्ची रसोई घर में, उसको भी ठीक ठाक करना है। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा जैसे इस किचन रसोई को अपने कच्चे रसोई घर को देख सकते हैं तोड़ फोड़ कर रही हूँ। और क्यों अपने कच्चे रसोई घर को ये तोड़ फोड़ कर रही हूँ, क्या यहाँ ये क्या दिक्कत हो रहा था मुझे, तो अभी बताते हैं, आप लोग वीडियो पे बने रहिएगा। तो ये जो दीवार है फ्रेंड्स, कोई दीवार से दिक्कत भी नहीं था, काफ़ी खूबसूरत भी लग रहा था मेरा कच्ची कच्ची रसोई घर। लेकिन कभी भी जब मुझे लिपाई करना होता था या कुछ भी जैसे यहाँ कैमरा सेट करना होता था तो एक अच्छी रसोई घर जितना मुझे पसंद है उतना मेरे कई सारे फ्रेंड्स को पसंद है। तो इसीलिए अच्छे से यहाँ पर कैमरा भी सेट नहीं हो पाता था, यहाँ का पूरा व्यू नहीं दिख पाता था। जैसे कि नीचे का लिपाई पुताई पूरा क्लियर दिखना चाहिए और जो भी है कुछ इस दीवार से कैमरा हमारा बहुत ज़्यादा जैसे थोड़ा थोड़ा हर जगह मुझे घुमा कर सेट करना पड़ता था, तो बहुत दिक्कत से यहाँ मैं ब्लॉग शूट कर पाती थी रसोई घर के अंदर। तो इसीलिए मैंने उस दीवार को हटा दिया। तो देख सकते हैं दीवार के हटाने के बाद नीचे का जितना जगह है वो भी क्लियर दिख रहा है, चूल्हा भी हमारा दिखने लगा है। तो क्योंकि ये अपने हाथ का ही कमाल है, इसमें किसी का भी कोई वो नहीं है कि मिस्त्री बुलवाएंगे तभी काम होगा, ऐसे वैसे। अपने हाथों से ही इसको मैंने सजा कर तैयार किया था, अपने हाथों से ही मैं इसको तोड़ फोड़ कर ख़राब भी कर दी जो दीवार था। तो फिर यहाँ भी कोई ऐसे जब कर दे रहे हैं इसको, तो क्योंकि तोड़ देंगे तो फिर काफ़ी भद्दा सा दिखेगा सामने, और रसोई घर काफ़ी खूबसूरत दिखना चाहिए जो कच्चा रसोई घर है। तो बस इसीलिए हमने तोड़ने को तो तोड़ दिया, लेकिन थोड़ा बहुत इसमें मिट्टी लगा देंगे और थोड़ा जैसे ऐसे ऐसे करके तो काफ़ी अच्छा लगने लगेगा। और जब इसका लिपाई मिट्टी से ही हो जाएगा तब तो देख सकते हैं अंदर से तो कंप्लीट हो गया है। और बाहर का जो भी ऐसे मिट्टी बिखरा हुआ है इसको भी हम अच्छे से बैठा कर चिकना कर दे रहे हैं। इसके बाद से इसका कर देते हैं लिपाई पुताई ये अपने सफ़ेद मिट्टी से। तो काफ़ी सफ़ेद मिट्टी है फ्रेंड्स, बहुत अच्छी मिट्टी है। और ऐसी मिट्टी जहाँ नहीं मिलता है, लोग मार्केट से ख़रीदते हैं, लेते हैं। तो ये मिट्टी बहुत अच्छी है, जहाँ से मैं वहाँ मिट्टी निकालती हूँ। और क्योंकि ये तालाब की ही मिट्टी है तो इस समय तो तालाब में पानी है, लेकिन देखिए तालाब में पानी है फिर भी मुझे आसानी से मिट्टी मिल जा रहा है। मेरे जो घर के अंदर मिट्टी का काम पटाई हुआ है और कालीन का कारखाना भी है, तो इस समय कालीन के कारखाने जितने भी काठ वगैरह लगे हुए हैं जितने रूम में, तो सभी चल रहे हैं, लेकिन दो काठ हमारा खाली चल रहा है। तो एक काठ अभी उसको ठीक ठाक करवाना है, उसमें का जो ईंट वगैरह गिर गया था बारिश में ख़राब हो गया था, तो उसी में से मैं मिट्टी निकाल रही हूँ। इस समय काफ़ी ज़्यादा उसमें मिट्टी निकालना था, तो बस इस समय उसी में से मिट्टी निकल भी रहा है, मेरा काम भी हो रहा है और वो जगह भी ठीक हो जाएगा। तो उसके बाद से वहाँ ईंट का दीवार बनवाना है उस गड्ढे के अंदर, तो फिर बन जाएगा वो भी। तो दो दो काम मैं एक साथ अकेले ही कर रही हूँ, वहाँ से मिट्टी भी निकाल रही हूँ, उसका अब जगह भी ठीक ठाक हो रहा है और मेरा जो लिपाई पुताई का काम है वो भी अच्छे से हो रहा है। तो देख सकते हैं हमारी चिकनी और सफ़ेद मिट्टी की लिपाई पुताई काफ़ी खूबसूरत लगता है फ्रेंड्स, बहुत अच्छा लगता है मिट्टी से लिपाई पुताई मुझे भी। और यहाँ जो ये रसोई घर है, अगर लिप जो ये लिपाई कर रहे हैं मिट्टी से डेली करें तो काफ़ी अच्छा लगता है। कच्ची रसोई घर का लुक जो होता है अक्सर ये मिट्टी के लिपाई पुताई से ही अच्छा दिखता है। तो फिर मैंने कहा कि काफ़ी दिन हो गए हैं यहाँ का लिपाई किए हुए, आज कर देते हैं। और लिपाई करने के बाद तो तुरंत से इसमें चूल्हे में हमें आग जैसे जलाकर और कुछ बनाना है, आलू वगैरह बनाएंगे क्योंकि कल के ही वैसे पड़े हैं, कुछ खाए पिए नहीं हैं। तो फिर हमने कहा चूल्हे पे बना लेते हैं, गैस पे खाना वगैरह बना हुआ है तो जूठन हो गया है चूल्हा गैस वगैरह। तो फिर ठंड का मौसम है और फिर बहू बेचारी धुलने को कर रही कह रही थी कि धुल देते हैं किचन और गैस वगैरह। तो हमने कहा खाना वगैरह हटाएंगे क्योंकि हम लोग रह लेंगे पर बच्चे बिना खाए नहीं रह सकते हैं। तो बस सनी के पापा भी चिल्ला रहे थे कि आलू तल लो ये वो, तो मैंने कहा तल देते हैं, वो भी खा लेंगे और मैं भी खा लूँगी। और यहाँ पहले अभी लिपाई कर रही हूँ फ्रेंड्स, लिपाई हो जाएगा तो इसी चूल्हे पे मैं आलू आग जलाकर रख दूँगी, अपना हो जाएगा, उबल जाएगा इसके बाद से। और फिर क्योंकि जब तक आलू उबलेगा तब तक हमारा पूजा भी हो जाएगा। देख सकते हैं काफ़ी खूबसूरत सा हमारा रसोई घर बस थोड़े से लिपाई से ही, थोड़े से लुक बदलने से ही लगने लगा है। और अच्छे से हमारा कैमरा भी सेट हो गया है। तो नीचे का तो सूख गया है फ्रेंड्स, लेकिन जैसे सूखना चाहिए वैसे नहीं सूखा है क्योंकि अभी नमी है नीचे की लिपाई पुताई में। पूजा करते टाइम कितना सूख जाएगा, थोड़ा बहुत ही हल्का फुल्का सूख गया है। और इसमें आलू उबालने के लिए रख दिए थे, आलू उबल गया है। तो इस टाइम का आलू तो हमने उबाल लिया है, थोड़ा दो दो तीन तीन आलू जो भी है चटनी से खा लेंगे हम और सनी पापा, बच्चों को भी लेना होगा तो ले लेंगे। और शाम के लिए मैं इसमें पाँच छः आलू रख देती हूँ। ये जो टोप में पानी चढ़ाया हुआ है हमने, तो शाम के लिए आलू इसमें रख देंगे। तो फिर शाम के लिए आलू उबाल देंगे तो फिर अगर हो सकेगा तो शाम को भी वही आलू एक आध दो जो खाना होगा खा लेंगे, नहीं तो सब्जी बन जाएगा उसका। तो फिर अब यहाँ देख सकते हैं फ्रेंड्स, अब मेरा रसोई घर जो है सामने का काफ़ी अच्छा लग रहा है क्योंकि जो कैमरा नहीं दिखता था तो मुझे अजीब लगता था। तो अब यहाँ का तो हो गया है लिपाई पुताई नीचे का, लेकिन अभी मिट्टी से इसमें कुछ और नया काम मुझे करना है, जैसे कि पीछे अलमारी जो बनाए हैं, ऐसे ही कुछ छोटा मोटा काम इसमें करना है। तो अगर आप लोग चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा आने वाले ब्लॉग में देखने के लिए। फ्रेंड्स वीडियो को ज़्यादा लेंथी नहीं करते हैं, यहीं पे कर लेते हैं वीडियो का एंड। मिलते हैं फिर किसी अच्छे से प्यारे से ब्लॉग के साथ कल, तब तक के लिए बाय बाय। वीडियो देखने के लिए thank you friends.